Question one, without actual division find whether the following rational numbers are terminating decimals और recurring decimals. In case of terminating decimals write their decimal expansions. मतलब करना क्या है, यहाँ पर जो नंबर्स दिए हुए हैं इनको बिना डिवाइड किए, मतलब कि डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में बिना डिवाइड किए पता करना है कि यह इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग होगा। इसको पता करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं ना कि डिनोमिनेटर के फैक्टर्स फाइंड करते हैं। जैसे इस केस में 45 के यदि फैक्टर्स फाइंड करें तो नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव होता है, नाइन को ले सकते हैं three into three into five, तो इसके फैक्टर्स आ रहे हैं थ्री थ्री फाइव। तो एक प्रिंसिपल है जो ये कहता है कि यदि टू फाइव, यदि टू फाइव केवल फैक्टर्स आते हैं, या तो टू आए केवल, या केवल फाइव आए, या फिर बोथ, तो वह नंबर टर्मिनेटिंग होती है। लेकिन टू और फाइव के अलावा भी कुछ आ रहा है तो समझ लीजिए कि वो नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग होगा। इसका मतलब कि यहाँ पे थ्री के थ्री एक एक्स्ट्रा है, टू और फाइव के अलावा थ्री भी यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो this is non terminating recurring. Minus five upon fifty six, यहाँ पर यदि हम फैक्टराइज करेंगे फिफ्टी सिक्स को तो क्या मिलेगा, देखिए फिफ्टी सिक्स होता है एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो एट को करेंगे two into two into two into seven, देखिए सेवन एक एक्स्ट्रा आ गया। टू और फाइव के अलावा यदि कोई दूसरा फैक्टर आता है तो समझ लीजिए वो नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग है। Now the third part, seven upon one twenty five, यदि वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स फाइंड करते हैं तो मिलेगा five into five into five. तो अब देखिए यहाँ पर टू और फाइव में से मैंने बोला कि केवल फाइव यदि आए या केवल टू आए फैक्टर्स या फिर दोनों के कॉम्बिनेशन आए तो वह नंबर टर्मिनेटिंग होती है। तो यहाँ पर फाइव आ रहा है केवल, तो दिस इज टर्मिनेटिंग. लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में बोला है कि यदि टर्मिनेटिंग होगा, लोग बोला है यहाँ पर in case of terminating decimals write their decimal expansions, तो हमें इसका डेसिमल एक्सपेंशन लिखना है बिना डिवाइड किए ही। कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर लिख लेते हैं। देखिए seven upon one twenty five है, तो इसको करिए सेवन अपान, ये वन ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स लिखिए five into five into five, okay. अब इसे हमें बिना डिवाइड के करना है तो हमें फाइव नीचे भी, मतलब नीचे हमें क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जितने फाइव हैं। तो फाइव हैं हमारे थ्री, तो टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए थ्री टाइम्स। जब नीचे करेंगे डिनोमिनेटर में तो ऊपर भी करना पड़ेगा। ऐसा करने से होगा क्या कि ये जो फाइव है और टू है ये दोनों मल्टीप्लाई होकर के टेन हो जाएगा, और ये फाइव और ये टू मिल करके हो जाएगा टेन, फिर ये फाइव और ये टू मिलकर टेन हो जाएगा, मतलब कि वन थाउजेंड आ जाएगा नीचे, और न्यूमरेटर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एट सेवन जो होता है फिफ्टी सिक्स, तो हो जाएगा fifty six upon one thousand. ये वन थाउजेंड से डिवाइड करना आसान है क्योंकि डेसिमल यहीं पर है, थ्री प्लेस लेफ्ट साइड में चला जाएगा, मतलब कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन होगा zero point zero point zero five six. Isn't that this is correct? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर 80 है डिनोमिनेटर, तो 80 के फैक्टर्स होंगे two into two into two into two into five. Okay, eight, eight five जा फोर्टी होता है और फाइव फोर्टी टू जा एटी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फैक्टर्स केवल टू और फाइव ही हैं, तो this is a terminating decimal. तो फर्स्ट आंसर तो हो जाएगा कि this is a terminating decimal. बोला है कि टर्मिनेटिंग होगा तो इसको, इसको जो है डेसिमल एक्सपेंशन लिखिए बिना डिवाइड किए, तो लिखना होगा इसको ट्वेंटी थ्री अपान एट्टी को हम लिख सकते हैं माइनस ट्वेंटी थ्री अपान, देखिए यहाँ पर two into two into two, देखिए जितने टू हैं उतने फाइव होने चाहिए, तो यहाँ पर इनका पेयर तो बन गया, बट थ्री टूज जो हैं बचे हुए हैं तो उनके लिए फाइव थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दीजिए, और यहाँ न्यूमरेटर में करना पड़ेगा फाइव थ्री टाइम्स। अब न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी थ्री से यदि वन ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा two eight five two eight seven five whole upon, यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर में क्या होगा कि टू और फाइव मिलकर जीरो टेन हो जाएगा, फिर ये टू फाइव, ये टू और ये फाइव मिलकर के हो जाएगा टेन, और ये टू मिलकर के और ये फाइव मिलकर के, और ये दोनों तो था ही। कहने का मतलब कितने होंगे जीरोस, तो जितने टू होंगे उतने ही जीरोस होंगे यहाँ पर, जितने फाइव हैं पेयर बन रहा है यहाँ पर वन टू थ्री फोर, मतलब कि हम इसमें डिवाइड करेंगे टेन थाउजेंड से। अब टेन थाउजेंड डिवाइड करेंगे तो डेसिमल जाएगा फोर प्लेस लेफ्ट साइड, इसका मतलब कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन हो जाएगा minus zero point two eight seven five. This will be the decimal expansion of this number. Now the last one, देखिए सिक्सटी सिक्स का यदि हम करते हैं फैक्टर्स निकालते हैं तो मिलेगा हमें eleven into two into three, तो इसमें इलेवन भी एक्स्ट्रा मिल रहा है और थ्री भी अलग मिल रहा है नंबर फैक्टर, तो इसीलिए ये भी नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग होगा। Question number two, express the following recurring decimals as vulgar fractions. तो हमें रिकरिंग डेसिमल्स यहाँ दिया हुआ है, टू क्वेश्चन है इसमें, फर्स्ट पार्ट मैंने लिख लिया है और इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको सपोज कर लेंगे x is equal to this, तो let x is equal to one point three four five bar, इसको एक बार रिपीट करके लिख लेंगे तो फोर्टी फाइव रिपीट हो रहा है बार बार, तो हम लिख सकते हैं x is equal to one point three four five four five four five dot dot dot, इसी को मान लेंगे फर्स्ट इक्वेशन। अब यहाँ पर देखिए ये जो बार लगा है जितने डिजिट्स पर वन के आगे उतने जीरो जो बढ़ाएंगे और जो नंबर बनेगी उससे लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो दोनों साइड में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में हो जाएगा हंड्रेड एक्स और यहाँ राइट हैंड साइड में हो जाएगा 134 पॉइंट, क्योंकि decimal two place right side में जंप कर जाएगा, तो 134.5454 ऐसे करके होगा, मतलब कि five four five four five four five dot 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 ऐसा लिख सकते हैं। इसको मान लेंगे सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन को सेकेंड इक्वेशन से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यदि हम राइट हैंड राइट साइड से यदि हम सब्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करें तो five minus five is zero, four minus four is zero, five minus five is zero, और यहाँ तक मतलब फोर माइनस फोर यहाँ तक जीरो हो जाएगा। उसके बाद केवल यहाँ five minus three is two point, four minus one is three and this is also three and one, तो one hundred thirty three point two आ जाएगा और यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे नाइन्टी नाइन एक्स मिलेगा। अब ट्रांसपोज कर लेंगे। यहाँ पर देखिए डेसिमल है यहाँ पर, तो न्यूमरेटर में से डेसिमल हटाने के लिए टेन सिंप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, आपको मिलेगा one three three two whole upon nine hundred ninety. अब यहाँ पर कैंसिल आउट हो सकता है तो कैंसिल आउट कर लीजिए, तो यहाँ पर आ जाएगा seventy four upon fifty five. तो यही आपका वल्गर फ्रैक्शन है। तो this is your answer for this part. Question number two, express the following recurring decimals as vulgar fractions. चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। Two point three five seven bar suppose कर लेंगे पहले, let x is equal to two point three five seven bar, it can again be written as two point, तो three five seven, three five seven and three five seven को रिपीट कर लेंगे और इसी इक्वेशन को मान लेंगे फर्स्ट इक्वेशन। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, जितने डिजिट्स पर बार लगा है वन के आगे उतने जीरो लगाएंगे, जो नंबर बनेगी उसी से मल्टीप्लाई कर लेंगे लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में इक्वेशन वन के। लेफ्ट हैंड साइड में मिल जाएगा one thousand x, right hand side में देखिए डेसिमल थ्री प्लेस आगे जाएगा तो मिलेगा आपको two three five seven point इतना मिलेगा और यही सेकेंड इक्वेशन होगा। यहाँ पर देखिए डेसिमल थर्ड प्लेस पर यहाँ पर गया, इसीलिए two thousand three hundred fifty seven point three five seven three five seven three five seven, तो मैंने थ्री फाइव सेवन को रिपीट कर दिया कई बार क्योंकि ये बिल्कुल ही आप इन्फिनाइट टाइम्स कर सकते हैं। अब जो इक्वेशन वन है उसको इक्वेशन सेकेंड से सब्ट्रैक्ट कर लेंगे।
तो यहाँ पर डेसिमल के नीचे डेसिमल लिखेंगे ध्यान से। अब देखिए डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स दिए हुए हैं वो सभी के सभी सेम हैं, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे सारे के सारे। यहाँ पर देखिए सेवन माइनस टू यहाँ से माइनस होगा तो ये मिलेगा फाइव, ये बचा फाइव थ्री एंड टू। यहाँ माइनस करेंगे nine hundred ninety nine x equal to this much. Transpose करेंगे नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को, मिलेगा हमें two thousand three hundred fifty five whole upon nine hundred ninety nine. तो this is your answer. Question number three, insert a rational number between five upon nine and seven upon thirteen and arrange in ascending order. देखिए फाइव अपॉन नाइन और सेवन अपॉन थर्टीन में सेवन अपॉन थर्टीन छोटा है फाइव अपॉन नाइन से, ठीक है। तो हम पहले पहले यहाँ पर नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर लेते हैं इन दोनों को। तो यहाँ हो जाएगा सेवन अपॉन थर्टीन और ये हो जाएगा फाइव अपॉन नाइन। अब इन दोनों के बीच में एक नंबर फाइंड करना है बस। तो एक नंबर फाइंड करने के लिए दोनों को ऐड करिए और टू से डिवाइड करिए। और rational number between seven upon thirteen and five upon nine is, तो seven upon thirteen plus five upon nine इन दोनों में डिवाइड कर देंगे टू से। थर्टीन और नाइन का एलसीएम होगा वन हंड्रेड सेवनटीन, थर्टीन से डिवाइड करेंगे नाइन मिलेगा, नाइन सेवन जा सिक्स सिक्सटी थ्री, नाइन से डिवाइड करेंगे थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, यहाँ पर ऐड करेंगे मिलेगा eight, one hundred twenty eight upon one hundred seventeen. यहाँ देखिए जो डिवीजन है उसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देंगे और ये टू वन अपॉन टू कर सकते हैं। फिर टू से कैंसिल आउट हो जाएगा, टू वन जा टू और टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू फोर जा एट, मीन्स एक रेशनल नंबर मिल गया हमें sixty four upon one hundred seventeen. और ये एकदम बीचों बीच वाला नंबर फाइंड किए हैं हम, मैंने इन दोनों के जस्ट मिडिल में पाया जाएगा sixty four upon one hundred seventeen. अब हमें अरेंज करना है इसको असेंडिंग ऑर्डर में, तो ये ऑलरेडी मैंने यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर में ही अरेंज किया हुआ है। Means seven upon thirteen smaller number है, स्मॉलेस्ट नंबर है, and this one is middle, इससे बड़ा है sixty four upon one one seven, after that five upon nine. So this is the ascending order of arrangement of these numbers. Question number four, insert four rational numbers between four upon five and five upon six. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो फोर अपॉन फाइव है वो लेस है फाइव अपॉन सिक्स से, तो नंबर लाइन पर मैंने इसको रिप्रेजेंट कर लिया है। अब हमें फोर नंबर्स फाइंड करने हैं केवल इसके अंदर। देखिए जब भी ऐसे नंबर्स हों जिसके डिनोमिनेटर इक्वल ना हो, उसके डिनोमिनेटर्स को पहले इक्वल कर लेते हैं। तो फाइव और सिक्स का एलसीएम लेना पड़ेगा, तो फाइव और सिक्स का जो एलसीएम होता है वो थर्टी होता है। तो क्या करेंगे, फोर अपॉन फाइव में न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेंगे सिक्स से, तो डिनोमिनेटर थर्टी हो जाएगा, और यहाँ पर कर लेंगे फाइव से, तो डिनोमिनेटर यहाँ पर थर्टी हो जाएगा। तो we have तो फोर अपन फाइव में मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहाँ पर सिक्स से, और जो आपका दूसरा नंबर है फाइव अपन सिक्स, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं फाइव से, तो अभी डिनोमिनेटर इक्वल हो पाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी फोर अपान थर्टी और यहाँ हो जाएगा twenty five upon thirty. Denominator equal हो गया तो बस न्यूमरेटर में देखिए कि डिफरेंस क्या है, तो ट्वेंटी फोर के बाद ट्वेंटी फाइव ही आ जाता है, तो डायरेक्टली आप Rational numbers फाइंड नहीं कर पाएंगे। तो क्या करना होगा, यहाँ पर फोर Rational नंबर पूछा है तो फोर में एक ऐड कर लीजिए, कितना होगा, फाइव होगा। और फाइव से यदि मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में, इन दोनों नंबर्स के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में यदि फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर्स का, दोनों नंबर्स का जो न्यूमरेटर होगा वो बढ़ जाएगा, और जब बढ़ेगा तो दोनों में जो डिफरेंस होगा ना वो एग्जैक्टली फोर नंबर्स दे देगा उनके बीच में। चलिए देखते हैं कि मिलता है कि नहीं। मल्टीप्लाई कर लीजिए फाइव से यहाँ पर, तो ट्वेंटी फोर अपन थर्टी यहाँ करेंगे फाइव से, और यहाँ भी, यहाँ ट्वेंटी फाइव अपन थर्टी है, न्यूमरेटर में फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर में भी फाइव से, यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए ट्वेंटी फोर फाइव जो होता है वन ट्वेंटी अपान ये हो जाएगा वन फिफ्टी, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा one twenty five whole upon one fifty. तो देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर तो इक्वल है, है कि नहीं, वन फिफ्टी वन फिफ्टी दोनों है इक्वल, बस न्यूमरेटर में देखिए डिफरेंस क्या है। तो वन ट्वेंटी के बाद आप काउंट कर सकते हैं one twenty one, one twenty two, one twenty three, one twenty four, फिर वन ट्वेंटी फाइव आता है। तो फोर नंबर्स एग्जैक्टली दिख रहे हैं, तो एग्जैक्टली यहाँ से आप डायरेक्टली लिख सकते हैं four numbers. So we have those four numbers. One twenty upon one fifty के जस्ट आगे वाला नंबर होगा one twenty one upon one fifty, okay. फिर उसके बाद वाला नंबर कौन सा होगा, one twenty two upon one fifty, और इसके बाद होगा one twenty three upon one fifty, after that one twenty four upon one fifty and one twenty five upon one fifty, तो वो नंबर ही है। तो ये जो वन ट्वेंटी अपान वन फिफ्टी है वो एग्जैक्टली किसके बराबर है, यही फोर अपान फाइव, ठीक है। मतलब फोर अपान फाइव के इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस हैं ये one twenty upon one fifty and five upon six का जो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है वो कितना है one twenty five upon one fifty, मतलब दोनों सेम है, दोनों को एग्जैक्टली इक्वल लिख सकते हैं। तो इन दो नंबर्स के बीच में four upon five and five upon six के बीच में हमने पा लिया फोर Rational numbers, तो इनको ही हम यहाँ पर लिख देंगे। तो इनको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिखेंगे। देखिए यहाँ पर वन ट्वेंटी वन अपान वन फिफ्टी, तो ये तो नहीं कटेगा, कुछ कुछ कॉमन फैक्टर, कुछ कॉमन फैक्टर नहीं है, तो यही हो जाएगा। यहाँ पर टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो टू सिक्स जा एंड टू वन जा एंड टू सेवन जा एंड टू फाइव जा, तो ये हो जाएगा sixty one upon seventy five. और ये वन ट्वेंटी थ्री तो प्राइम नंबर है तो ये कटेगा नहीं, इतना रह जाएगा। यहाँ भी कटेगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू टू जा फोर एंड टू सेवन जा टू फाइव जा, मतलब कि sixty two upon seventy five. उसके बाद one twenty five upon one fifty है, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा। खैर ये तो नंबर है। तो ये हमारे फोर नंबर्स मिल गए, इनको हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो इसके बाद फोर वन फाइव के बाद जो नंबर मिल जाएगी हमें one twenty one upon one fifty, उसके बाद नंबर मिलेगा sixty one upon seventy five, after that one twenty three upon one fifty, after that sixty two upon seventy five. यही हमारे फोर नंबर्स हैं required four rational numbers between four upon five and five one six. तो ऐसे करके question number five, prove that reciprocal of an irrational number is irrational. मतलब यहाँ पे क्या करना है, y पहले से दिया हुआ है कि यह इरेशनल नंबर है और कह रहा है कि इसका रेसिप्रोकल यदि आप लेंगे, मतलब one upon y, one upon y क्या है, रेसिप्रोकल है y का, तो वन अपन वाई भी एक इरेशनल नंबर होगा, ये प्रूव करना है। ठीक है, मतलब y को पहले दिया हुआ है कि y एक इरेशनल नंबर है, तो वही यहाँ सपोज कर लेंगे पहले पहले कि let y be an irrational number, और ये गिवन है, गिवन मतलब कि y सच में इरेशनल नंबर है। अब हमें प्रूव क्या करना है, to prove reciprocal of y that is one upon y is also irrational, हमें ये प्रूव करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। यदि हमें प्रूव करना है कि one upon y is also irrational, देखिए सबसे पहले हम सपोज कर लेंगे कि वन अपन वाई एक रेशनल नंबर है। हमें प्रूव करना है कि इरेशनल है, लेकिन हम पहले पहले इसको सपोज करेंगे कि यह रेशनल नंबर है, जैसे हम पहले कर रहे थे ठीक वैसे ही इसको भी प्रूव करेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, वन अपन वाई को सबसे पहले मान लेंगे कि यह एक रेशनल नंबर है। जब ऐसा मानेंगे तो अभी हम एक ऐसे रिजल्ट पर अराइव होंगे जो बिल्कुल ही कॉन्ट्रडिक्ट कर देगा इस बात को। तो हम ये कह देंगे फिर कि जो हमने सपोज किया था वही हमने रॉन्ग मान लिया था। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यदि हमने वन अपन वाई को रेशनल नंबर माना है तो हमें it implies, हमें लिखना पड़ेगा कि one upon y must be equal to some p upon q, where p and q are integers and q is not equal to zero.
तो हमने यहाँ पर मान लिया कि ठीक है one upon y rational number है तो ये पी अपन क्यू के बराबर होगा ही होगा, और पी क्यू क्या होंगे, इंटीजर्स होंगे, और q is not equal to zero. अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम ऐसा क्रॉस मल्टीप्लाई करके y की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। मीन्स हम इसी को रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल ले लेंगे बोथ साइड्स में, तो हमें मिल जाएगा y is equal to q upon p, है कि नहीं। यदि इसको उल्टा करेंगे तो इधर भी उल्टा कर सकते हैं, ये इक्वेशन का रूल है। या फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम अलग अलग कर सकते हैं। जैसे कि सपोज करिए यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो क्या मिलेगा, q into one is q is equal to y into p is p y. अब यहाँ से देखिए p y is equal to आ गया q, तो y is equal to q upon p, ऐसा कर सकते हैं ना। तो वही q अपॉन पी हमने यहाँ लिख लिया डायरेक्टली, तो इतना समझ लीजिए। अब जो है ये p अपॉन क्यू यदि रेशनल नंबर है तो q अपॉन पी भी तो रेशनल नंबर होगा, है कि नहीं। मतलब p अपॉन क्यू यदि रेशनल नंबर है तो q अपॉन पी मतलब इस रेशनल नंबर के रेसिप्रोकल से रेशनल नंबर होते हैं। तो यहाँ लिख देंगे p upon q rational, rational number है तो q अपॉन पी भी रेशनल नंबर होता है, ठीक है। तो ये बताइए, लेकिन y इक्वल कैसे हो गया q अपॉन पी के? Y क्या है, एक इरेशनल नंबर है, हमने माना था, गिवन था, तो एक इरेशनल नंबर एक रेशनल नंबर के बराबर कैसे हो सकता है? तो दिस रिजल्ट इज रॉन्ग, लिख देंगे कि this, this result is wrong as an irrational number, मतलब y, जो ये y है इरेशनल नंबर है, या cannot be equal to rational number q upon p, तो q अपॉन पी के बराबर हो ही नहीं सकता, तो ये रिजल्ट ही रॉन्ग है। तो this result is arrived because we supposed that 1 upon y is a rational number, so this supposition is wrong. तो हमने यहाँ पे लिख दिया है कि दिस रिजल्ट इज ऑब्टेन्ड, कौन सा रिजल्ट, ये result, this result is obtained due to the supposition that 1 upon y is rational number. हमने यहाँ पर क्या किया था, 1 अपॉन वाई को सपोज कर लिया था कि जो रेशनल नंबर, ऐसा सपोज करने के कारण हमें ये रिजल्ट मिला है, और ये रिजल्ट क्या है, रॉन्ग है। तो जो हमने सपोज किया था वही रॉन्ग होना चाहिए। So our supposition is wrong. तो यदि हमारा सपोजिशन ही रॉन्ग है कि 1 upon y is a rational number, यदि ये रॉन्ग है तो क्या ट्रू है, इसके अपोजिट ट्रू होना चाहिए। Means 1 upon y is a, is an irrational number, hence proved. Okay, so आपको समझ में आ गया होगा कैसे करने। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक कर सकते हैं अभी। Thank you so much.
Question number six, prove that the following numbers are irrational. चलिए फर्स्ट करते हैं। हमें प्रूव करना है कि रूट एट एक इरेशनल नंबर है। तो इसके लिए बहुत सिंपल तरीका है। देखिए रूट एट को हम क्या ले सकते हैं, root eight is equal to लिख सकते हैं square root of two into two into two. तो यहाँ पर टू का पेयर बन रहा है तो टू को बाहर निकाल लीजिए तो टू रूट टू हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसका मतलब क्या हुआ, टू क्या है, टू एक रेशनल नंबर है और इसमें मल्टीप्लाई हुआ है रूट टू से, और रूट टू क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो हम जानते हैं कि rational multiplied by irrational is always irrational. Okay, so this number is irrational क्योंकि रेशनल नंबर ये है two and root two is irrational and their multiplication must be irrational. तो यहाँ लिख सकते हैं we know that two is rational and root two is irrational and product of rational and irrational numbers is always irrational. Okay, so this 2 multiplied by root 2 is always irrational number, so root 8 is irrational number, hence root 8 is an irrational number. तो एकदम बिल्कुल सिंपल है, ऐसे ही आप रूट एट कर लेंगे। लेकिन रूट फोर्टीन में ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए रूट फोर्टीन के केस में, तो समझिए ध्यान से, यदि रूट फोर्टीन को आप इसको ब्रेक करते हैं तो मिलेगा आपको root two into root seven. यहाँ पर आप दोनों, दोनों क्या हैं, दोनों इरेशनल हैं। तो हम ये जानते हैं कि इरेशनल नंबर्स यदि दो हों, मतलब product of irrational and irrational may be rational and may not be rational. तो हम यहाँ पर कंफर्म तरीके से नहीं कर सकते, इसीलिए रूट फोर्टीन को प्रूव करने का तरीका कंट्राडिक्शन मेथड ही है। और कंट्राडिक्शन मेथड का यूज करेंगे और पता करेंगे कि रूट फोर्टीन सच में प्रूव करेंगे कि यह इरेशनल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकेंड, मैंने इसका जो सोल्यूशन है वो ऑलरेडी लिख लिया है ताकि लिखने में समय बचे और आपका भी समय बचेगा, फिर हम समझ लेंगे बस। ओके, क्योंकि मैंने इसको बताया हुआ है एकदम ठीक वैसे ही करेंगे यहाँ पर, लेकिन समझ लेंगे कैसे करते हैं रूट फोर्टीन का। देखिए सबसे पहले प्रूव करना हमें ये है कि रूट फोर्टीन एक इरेशनल नंबर है। यदि हमें इरेशनल नंबर दिखाना है इसको, तो कंट्राडिक्शन मेथड में ये करना होता है कि इसके अपोजिट मान लेते हैं, मतलब जो प्रूव करना होता है ना उसके अपोजिट हम सपोज कर लेते हैं। तो हम यहाँ सपोज कर लिए, suppose that root fourteen is a rational number. ठीक, रेशनल नंबर हमने माना है रूट फोर्टीन को, तो हम इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं क्योंकि all rational, all rational numbers are in the form P by Q. लेकिन हम जब मानेंगे पी अपन क्यू तो हमारे पास एक कंडीशन यहाँ पर है कि पी और क्यू ऐसे ही नहीं कोई भी मान लेंगे, हम ऐसा, ऐसा पी और क्यू मानेंगे जो इंटीजर हो और Q not equal to zero हो, ऐसा तो होगा ही बिल्कुल ही, बट कॉमन फैक्टर वन के अलावा कोई नहीं होना चाहिए पी और क्यू में। मतलब ये है कि पी और क्यू जो माने हैं हम टू बाई थ्री जैसा माने हैं। देखिए टू और थ्री में कॉमन फैक्टर क्या है, वन है। तो ऐसे नंबर मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ और रेशनल नंबर सपोज किया है हमने पी अपन क्यू, ठीक है। अब इतना जब हमने माना है, अब इसके बाद क्या होगा देखिए ध्यान से। अब यहाँ पर हमने सपोज कर लिया, यहाँ, यहाँ पर स्क्वायरिंग कर लेंगे ऑन बोथ साइड्स, तो fourteen is equal to P square upon Q square हो जाएगा। फिर यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्रॉस करेंगे तो ये fourteen Q square is equal to P square हो जाएगा। अब इसी को सपोज कर लेंगे फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो फोर्टीन क्यू स्क्वायर है इसको टू डिवाइड करता है, है कि नहीं, फोर्टीन को टू डिवाइड कर सकता है। जैसे यहाँ पर मैं दिखाऊँ आपको तो फोर्टीन क्यू स्क्वायर को यदि हम डिवाइड करें टू से तो बिल्कुल क्या आएगा, सेवन क्यू स्क्वायर आएगा, क्योंकि ये टू से ये फोर्टीन कैंसिल आउट हो जाएगा और टू क्यू स्क्वायर क्वोशेंट बचेगा और रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो मतलब कि टू डिवाइड करता है फोर्टीन क्यू स्क्वायर को। तो वही मैंने लिख दिया कि since two divides fourteen Q square और फोर्टीन क्यू स्क्वायर इक्वल है पी स्क्वायर के, therefore two divides P square also, है कि नहीं। टू डिवाइड करेगा पी स्क्वायर को भी क्योंकि दोनों इक्वल है भाई। बट टू इज प्राइम, लेकिन टू जो है प्राइम है। और हम ये भी जानते हैं एक प्रिंसिपल, यदि कोई प्राइम नंबर किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करती है, मतलब यहाँ देखिए ये पी है और पी का स्क्वायर है यहाँ पर, और टू यदि डिवाइड करता है, टू क्या है प्राइम नंबर, प्राइम नंबर यदि किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो वह नंबर जो प्राइम नंबर है वो पी को भी डिवाइड करेगा, मतलब उस नंबर को भी डिवाइड करेगा। और ये प्रिंसिपल आप बीएससी या बीटेक में प्रूव करते हैं। ओके, let us move. अब देखिए ध्यान से, यहाँ पर p यदि टू से डिविजिबल है तो हम p equal to two M लिख सकते हैं, है ना। कोई भी नंबर जो टू से डिविजिबल होगी वह टू का मल्टीपल होगी, तो टू इंटू एम, एम क्या है, सम इंटीजर, है कि नहीं। जैसे कि थोड़ा सा इसको हम एलाबोरेट कर दें तो यदि हम ट्वेल्व को लिख सकते हैं टू इंटू सिक्स, तो हम कहते हैं ना कि टू, ट्वेल्व जो है टू से डिविजिबल है, इसीलिए क्योंकि जो ट्वेल्व है वह टू का मल्टीपल है यहाँ पर, है कि नहीं। यहाँ पर m क्या है, m आपका है सिक्स, ठीक वैसे ही समझ गए होंगे आप, तो बहुत सिंपल है ये। अब इसमें आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा ध्यान से, यहाँ पर p is equal to two M मान लेंगे, putting value of p in first, इस फर्स्ट में p की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर। जब यहाँ पर p की वैल्यू पुट करेंगे तो मिलेगा हमें टू एम स्क्वायर, तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको fourteen, four M square, fourteen Q square is equal to four M.
तो यहाँ पर जब स्क्वायर करेंगे तो fourteen Q square equal to two M square मिलेगा, फिर fourteen Q square equal to हो जाएगा यहाँ पर four M four M square, और यहाँ देखिए टू से कैंसिल आउट हो सकता है, मतलब यहाँ पे हो जाएगा टू टू जब फोर एंड ये टू सेवन जब फोर्टीन, तो हो जाएगा seven Q square equal to two M square. अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, जो टू एम स्क्वायर है वह डिविजिबल है टू से, तो इसीलिए लिखे यहाँ पर कि two divides two M square, क्योंकि टू एम स्क्वायर को यदि हम डिवाइड करेंगे टू से तो टू वन जा टू कैंसिल आउट हो जाएगा और जो क्वोशेंट बचेगा वो एम स्क्वायर होगा। ठीक है, तो यदि टू एम स्क्वायर को डिवाइड करता है टू, तो ये टू एम स्क्वायर के इक्वल क्या है, सेवन क्यू स्क्वायर है। इसका मतलब कि two divides seven Q square also, है कि नहीं। अच्छा, एक बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यदि सेवन क्यू स्क्वायर को टू डिवाइड करता है तो इसका मतलब कि either two will divide seven और टू डिवाइड्स क्यू स्क्वायर। मतलब ये कि यदि दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन है और कोई नंबर टू है जो इसको, इन दोनों को डिवाइड, मतलब इस पूरे नंबर को डिवाइड करता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि टू या तो इसको करेगा या फिर इसको करेगा, दोनों में से किसी एक को जरूर डिवाइड कर रहा है, है कि नहीं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखना चाहें तो मान लीजिए हम लेते हैं थ्री इंटू फोर और ये डिवाइड बाई टू, तो टू क्या करता है, या तो थ्री को डिवाइड करेगा नहीं, केवल केवल करेगा फोर को। तो ठीक ऐसे यहाँ कंडीशन बना हुआ है, तो हम इसीलिए लिख दिए हैं कि टू डिवाइड्स सेवन और टू डिवाइड्स क्यू स्क्वायर। तो यहाँ पर सेवन को तो टू डिवाइड कर ही नहीं सकता, ये तो हम जानते हैं, तो दिस इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, तो इसको छोड़ देंगे, इसको इग्नोर कर देंगे और इसको ले लेंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे कि it implies two divides Q square. अब यहाँ पर जो कंडीशन बना ठीक वैसा ही बना है जैसे यहाँ पर बना था। यहाँ पर देखिए टू डिवाइड्स पी स्क्वायर, तो यहाँ पर टू डिवाइड्स पी, तो यहाँ पर है कि two divides Q square, then two divides Q because two is a prime. अच्छा, यहाँ पर देखिए टू डिवाइड्स क्यू को हमने मान लिया थर्ड इक्वेशन, और यहाँ पर जो हमने माना था टू डिवाइड्स पी को सेकेंड इक्वेशन। अब इसको ध्यान से देखिए, यदि टू पी को डिवाइड करता है इसका मतलब ये हुआ कि two is a factor of P, है कि नहीं। जब डिवाइड करेगा तो फैक्टर होना चाहिए तभी वो डिवाइड कर सकता है। और यहाँ भी वही है, देखिए टू डिवाइड्स क्यू, इसका मतलब कि two is a factor of Q. तो इन दोनों से इक्वेशन थ्री एंड इक्वेशन टू, इन दोनों से हमें एक रिजल्ट मिलता है। वो क्या मिलता है, from second and third equations two is a common factor of P and Q, है कि नहीं। टू यदि यहाँ पर कॉमन फैक्टर है क्यू का, और यहाँ से हमने किया कि two is a common factor of P, then two is a common factor of P and Q both. अब यहाँ पर जो ये फैक्ट मिला कि two is a common factor of P and Q, ये फैक्ट कॉन्ट्रडिक्ट कर देती है किस बात को। देखिए कॉन्ट्रडिक्ट करने का मतलब होता है विरोधाभास पैदा करना, अपोजिट बात बताना या अपोजिट मीनिंग निकालना। तो two is a common factor of P and Q, ये अपोजिट मीनिंग आ गई ना, ये बिल्कुल अलग मीनिंग आ गई, क्योंकि हमने जो शुरू में यहाँ पर सपोज किया था, देखिए ध्यान से, यहाँ पर सपोज किया था कि पी और क्यू में P और Q में कॉमन फैक्टर केवल क्या होगा, वन होगा, वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होगा। बट हमने यहाँ पर निकाल लिया कि two is also a common factor of P and Q. ऐसा कैसे हो सकता है? मतलब स्टार्टिंग में जो हमने सपोज किया था वो तो गलत हो गया फिर। तो वही हम यहाँ पर लिखेंगे कि this contradicts the fact that P and Q have no common factor other than one, so this contradiction arises. ये जो कंट्राडिक्शन अराइज हुआ है यह ड्यू टू सपोजिशन दैट, यह सपोज करने के कारण हुआ है कि root fourteen is a rational number. हमने ये स्टार्टिंग में ऐसा सपोज किया था, इसलिए ये कंट्राडिक्शन पैदा हो रही है, बन रही है। तो ये यदि हमने सपोज किया था, इसका मतलब यही सपोजिशन ही रॉन्ग है, हमने सपोज ही जो किया था वही रॉन्ग है, इसीलिए ऐसा रिजल्ट मिला है। तो यहाँ पर जो सपोज किया था कि root fourteen is a rational number, this is wrong. इसका मतलब कि नीचे हम यहाँ लिख देंगे so our supposition is wrong, hence root fourteen is an irrational number. ठीक है, उसके अपोजिट जो हमने सपोज किया था वो रॉन्ग है, तो उसका अपोजिट करेक्ट होना चाहिए। और यदि हमने root fourteen is a rational number wrong है तो root fourteen is an irrational number ये करेक्ट होगा। So hence proved. Now the third part, cube root of two को प्रूव करना है कि यह एक इरेशनल नंबर है। तो सबसे पहले हम सपोज कर लेंगे कि root two, cube root of two is a rational number. यदि रेशनल नंबर मानेंगे तो हमें लिखना पड़ेगा cube root of two must be equal to P upon Q. P upon Q क्या है? P upon Q some integers हैं पी और क्यू। यहाँ पर एक बात हमने मानी है कि cube root of two P by Q के बराबर है, बट पी और क्यू में जो कॉमन फैक्टर्स हैं केवल वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। फिर हमने क्या किया, क्यूब कर दिया दोनों साइड, तो टू इक्वल टू हो गया P cube upon Q cube. फिर यहाँ cross multiply two Q cube equal to P cube. अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, two Q cube is divisible by two, तो so two divides two Q cube, क्योंकि टू कट जाएगा यहाँ पर। ओके, जब ये टू से डिविजिबल है तो ये इक्वल है पी क्यूब के, तो ये भी डिविजिबल होगा टू से, इसलिए हमने लिख दिया यहाँ पर कि two divides P cube also, but two is a prime. देखिए यदि कोई नंबर प्राइम है और वह किसी नंबर के क्यूब को या किसी भी पावर को डिवाइड करता है, जैसे पी क्यूब हो या P, P to the power four हो या पी टू the power five हो, कोई भी नंबर हो, यदि टू डिवाइड करता है और टू एक प्राइम है, देन जो प्राइम नंबर होगी टू वो उस पी को भी डिवाइड करेगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर ऐसा लिख लेंगे, इसको मान लेंगे सेकेंड, क्योंकि इसका यूज करेंगे यहाँ पर आगे। देखिए P is equal to two M हो जाएगा, क्योंकि टू यदि पी को डिवाइड करता है इसका मतलब कि पी टू का मल्टीपल है, ठीक है, टू यदि पी को डिवाइड करता है तो पी टू का मल्टीपल है, तो p is equal to two m लिख सकते हैं। वेयर जहाँ पर एम क्या लेंगे, एम एक इंटीजर ले लेंगे। Putting value of p in first, इस फर्स्ट में पी की वैल्यू पुट कर दीजिए, क्या मिलेगा, two q cube is equal to p cube, मतलब कि टू एम का होल क्यूब। अब यहाँ पे हो जाएगा एट, और यहाँ से देखिए दोनों साइड में ये टू वन जा टू हो जाएगा यहाँ पर, और टू फोर जा एट, तो हमें मिलेगा q cube is equal to four m cube. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा फोर एम क्यूब जो है टू से डिविजिबल है, क्योंकि टू से डिवाइड करेंगे फोर एम क्यूब में, जैसे फोर एम क्यूब में हम इस टू से डिवाइड करते हैं तो ये कैंसिल हो जाएगा टू टू जा फोर, और हमें क्वोशेंट मिल जाएगा टू एम स्क्वायर। तो मतलब कि फोर एम क्यूब जो है टू से डिविजिबल है। जब ये टू से डिविजिबल है और ये four m cube q cube के बराबर है तो टू जो है क्यू क्यूब को भी डिवाइड करेगा। जब two divides q cube then it implies that but two is a prime, क्योंकि टू जो है क्यू क्यूब को डिवाइड करता है, but two is a prime, therefore two divides q also. मतलब सेम तरह का प्रूफ है। अब यहाँ पर देखिए इसको मान लिए थर्ड, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सेकेंड देखिए, सेकेंड आपका है two divides p and third आपका है टू डिवाइड्स क्यू। इन दोनों से क्या रिजल्ट डिराइव होता है, इन दोनों से रिजल्ट एक ही डिराइव होता है कि two is a factor of p and q. तो हम लिखेंगे यहाँ पर कि from second and third two is a common factor of p and q. लेकिन ये क्या आ गया, टू एक कॉमन फैक्टर है पी और क्यू का, मतलब कि यहाँ पर जो हमने सपोज किया था उसका क्या, यहाँ देखिए सपोज किया था हमने कि पी और क्यू इंटीजर्स हैं और q is not equal to zero and have no common factor other than one. One के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर पी और क्यू में नहीं होना चाहिए। बट हमने यहाँ पर जो रिजल्ट पाया ये बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्ट करता है। कॉन्ट्राडिक्ट करने का मतलब कि अपोजिट मीनिंग देता है। तो this contradicts the fact that P and Q have no common factor other than one. ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पर जो हमने निकाला ये कॉन्ट्राडिक्ट करता है इस फैक्ट को कि पी और क्यू में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए था, बट हमें मिल गया एक कॉमन फैक्टर। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया, विरोधाभास पैदा हो गया, मतलब कि अपोजिट मीनिंग आ गई। तो यहाँ से लिखेंगे कि दिस कॉन्ट्राडिक्शन, ये जो कॉन्ट्राडिक्शन आया है अराइजेस, वो आता है किस लिए, due to supposition that, due to the supposition that cube root of two is a rational number. तो क्यूब रूट ऑफ टू जो है रेशनल नंबर है, ऐसा सपोज किया था हमने, इसलिए ऐसा रिजल्ट आया, ऐसा कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हुआ। इसलिए क्या कहेंगे कि so our supposition is wrong. तो जब हमने सपोज किया था यहाँ पर देखिए ध्यान से, suppose that cube root of two is a rational number, ये जो सपोज किया था वो गलत माना था हमने, और जब हमने गलत ही मान लिया था तो यहाँ लिख देंगे कि so our supposition is wrong, hence, hence cube root of two is an irrational number. Okay, तो हमने यहाँ से प्रूव कर लिया, ठीक ऐसे ही प्रूव करेंगे सिंपल, आप लिख लीजिएगा इसको।
Question number seven, prove that root three is an irrational number, hence show that five minus root three is an irrational number. सबसे पहले प्रूव करना है कि रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है, उसके बाद प्रूव करना है कि फाइव माइनस रूट थ्री भी इरेशनल नंबर है। तो सबसे पहले रूट थ्री को इरेशनल नंबर प्रूव करने के लिए हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे यह सपोज करते हुए कि रूट थ्री एक रेशनल नंबर है, मतलब कि इरेशनल नंबर के अपोजिट सपोज करेंगे। जब ऐसा सपोज कर लेंगे कि रूट थ्री एक रेशनल नंबर है तो हमें लिखना पड़ेगा रूट थ्री को पी बाई क्यू के फॉर्म में, और फिर हम ऐसे कुछ सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के कारण हमें एक ऐसा रिजल्ट मिलेगा ना, जो ये जो हमने माना है उसको कंट्राडिक्ट कर देगा, मतलब कि एक कंट्राडिक्शन पैदा हो जाएगा, मतलब विरोधाभास, अपोजिट मीनिंग देने लगेगा। तो फिर हम कहेंगे कि जो हमने माना था वही गलत मान लिया था, बस यही करना है। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो रूट थ्री को जब मैं पी अपन क्यू माना तो यहाँ पर एक और बात कही हमने कि पी और क्यू क्या है, इंटीजर्स है, और क्यू जो है नॉट इक्वल टू जीरो है, और पी और क्यू में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा, मतलब कि पी बाई क्यू को हमने टू बाई थ्री के जैसा माना है। टू और थ्री में कॉमन फैक्टर क्या है, वन है केवल। तो ऐसे ऐसा नंबर माना है हमने, इसको बोलते हैं standard form of a rational number. तो पी बाई क्यू क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म है। अब यहाँ पर स्क्वायर करने पर मिल जाएगा three equal to P square one Q square. अब यहाँ लिख सकते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके three Q square equal to P square. इसको मान लेंगे फर्स्ट, क्योंकि इसका यूज करेंगे फ्यूचर में, इसलिए ऐसे मान लेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो थ्री क्यू स्क्वायर आया, इसको ध्यान से समझिए। ये जो थ्री क्यू स्क्वायर है, यदि हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री वन थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ मिलेगा क्यू स्क्वायर। इसका मतलब कि थ्री से डिविजिबल है ये। जब थ्री से डिविजिबल है तो वही लिखे हैं यहाँ पर कि since three divides three Q square, मतलब थ्री क्यू स्क्वायर को थ्री डिवाइड करता है और ये थ्री क्यू स्क्वायर जो है इक्वल है पी स्क्वायर के, तो जब इसको कोई नंबर डिवाइड करेगा तो इसको भी तो डिवाइड करेगा, तो उसी बात को लिख लिए, it implies that three divides P square also, but three is a prime. मतलब एक प्रिंसिपल है कि यदि कोई नंबर प्राइम है, जैसे थ्री यहाँ क्या है, प्राइम है, और वह किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है, मतलब पी के स्क्वायर को डिवाइड करता है थ्री, देन वो प्रिंसिपल ये कहता है कि जो थ्री होगा वो पी को भी डिवाइड करेगा। ठीक है, मतलब ये है कि थ्री यदि किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो थ्री उस नंबर को भी डिवाइड करेगा। ये प्रिंसिपल आप बीएससी में प्रूव करोगे, तो अभी इसका केवल यूज कर लो। ओके, तो जब ऐसा देखिए मिला हमें कि थ्री डिवाइड्स पी, तो हम इसका मतलब यही है कि पी का, पी जो है थ्री का एक मल्टीपल है, है कि नहीं। थ्री यदि पी को डिवाइड करता है, मतलब थ्री यदि, अ, मान लीजिए कि ट्वेल्व को डिवाइड करता है, थ्री ट्वेल्व को डिवाइड करता है ना, थ्री फोर ट्वेल्व होता है, तो ये डिवाइड कर दिया। तो यदि थ्री ट्वेल्व को डिवाइड करता है तो जो ये ट्वेल्व होगा मतलब यही पी है, ठीक है, ट्वेल्व ही क्या है, पी है। जो ट्वेल्व होगा वह थ्री का मल्टीपल होगा। तो देख रहे हैं थ्री इंटू फोर करेंगे तो आ जाएगा ना, ये थ्री का मल्टीपल ही तो है, थ्री इंटू फोर, फोर आपका वो है। तो उसी तरह से हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि let P is equal to three M, मतलब थ्री का मल्टीपल सपोज कर लेंगे। तो पी यदि थ्री एम है, where m is some integer, तो हम इसकी वैल्यू पी की जो वैल्यू है उसको पुट करेंगे फर्स्ट में, तो क्या मिलेगा। अब क्यों हम पुट कर रहे हैं वैल्यू इसका, ये भी सोच रहे होंगे आप। तो इसलिए पुट कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए थ्री डिवाइड्स पी हमें मिला था, हम चाहते हैं कि थ्री डिवाइड्स क्यू भी मिल जाए। मतलब ये हम चाहते हैं कि पी अपान क्यू में पी को डिवाइड करने वाला एक नंबर मिल चुका है थ्री, अब क्यू को भी डिवाइड करने वाला एक नंबर मिल जाए थ्री। तो थ्री यदि दोनों को डिवाइड करेगा, इसका मतलब कि थ्री क्या है, डिवाइजर है दोनों का। वही समझेंगे यहाँ पर। देखिए अब यदि फर्स्ट हम पुट कर लेंगे, यदि इसमें फर्स्ट हम पुट करेंगे पी की वैल्यू तो मिलेगा थ्री एम यहाँ रख देंगे, होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से three Q square equal to nine M square हो गया, फिर Q square equal to three M square हो गया, क्योंकि यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री थ्री जा नाइन। तो ये देखिए अब यहाँ पर, यहाँ पर जो थ्री एम स्क्वायर है उसको थ्री डिवाइड करता है, तो three divides three M square, क्योंकि बिल्कुल ही जैसे यहाँ पर कर रहे थे हम लोग थ्री क्यू स्क्वायर को थ्री डिवाइड कर रहा था, वैसे ही थ्री एम स्क्वायर को भी थ्री डिवाइड करेगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, एम स्क्वायर आपका क्वोशेंट आ जाएगा। तो थ्री डिवाइड करता है थ्री एम स्क्वायर को, तो और थ्री एम स्क्वायर इक्वल है क्यू स्क्वायर के, इट इसका मतलब ये हुआ कि three divides Q square, but three is prime, three prime है, therefore three divides Q also, और इसको हमने मान लिया थर्ड इक्वेशन। अब समझिएगा यहाँ पर जो सेकेंड हमने यहाँ पर लाया था कि थ्री डिवाइड्स पी, यदि थ्री पी को डिवाइड करता है, इसका मतलब क्या हुआ कि थ्री एक कॉमन, सॉरी थ्री एक फैक्टर है पी का, और यहाँ पर थ्री डिवाइड्स क्यू का मतलब क्या हुआ कि थ्री एक फैक्टर है क्यू का। अब इन दोनों से, फर्स्ट ये सेकेंड से और थर्ड से हमें ये मिला कि three is a common factor of P and Q, क्योंकि थ्री तो कॉमन है दोनों में, तो three is a common factor of P and Q. लेकिन हमने माना क्या था शुरू में, देखिए हमारा जो आया रिजल्ट, पी और क्यू का जो कॉमन फैक्टर है हमने माना था कि वन के अलावा कोई नहीं है, no common factor other than one. लेकिन हमारा एक और कॉमन फैक्टर यहाँ मिल चुका है और वह मिला है three, three is a common factor. तो ये तो कॉन्ट्रडिक्शन पैदा कर दिया ना, शुरू में हमने कुछ और माना था और बाद में कुछ और मिल रहा है। तो this contradicts the fact that P and Q have no common factor other than one. मतलब यहाँ से जो यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो फैक्ट है कि पी और क्यू में हमने माना था कि कोई भी फैक्टर नहीं है वन के अलावा, इस फैक्ट को कॉन्ट्रडिक्ट कर देता है यह फैक्ट जो हमने फाइंड किया अभी।
तो कंट्रडिक्शन ये कैसे एराइज हुई फिर? तो this contradiction arises due to the supposition that root three is a rational number. ये सपोज हमने किया था स्टार्टिंग में, ऐसा सपोज करने के कारण ही ये कंट्रडिक्शन आया है। तो हमने जो सपोज किया था वही गलत किया था। So our supposition is wrong, hence root three is an irrational number. Clear? जैसे कि हमने 1.2 एक्सरसाइज में सॉल्व करवाया था, ठीक वैसे ही यहाँ पर मतलब है। तो आपको समझ में आ चुका होगा बिल्कुल ही, और मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है तो आप लिख भी सकते हैं इसको। अब देखिए ध्यान से सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में क्या है कि सो टू सो शो करना हमें है कि five minus root three is an irrational number. अब यहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके से होगा, समझिए ध्यान से। तो हम प्रूफ में ऐसे लिखेंगे, let five minus root three is a rational number. यहाँ भी मानेंगे उल्टा ही, मतलब इरेशनल प्रूफ करना है, बट सपोज कर लेंगे कि मान लीजिए यह रेशनल नंबर है। यदि five minus root three rational number होगा तो इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो five minus root three is equal to P upon Q, और पी क्यू क्या है, इंटीजर्स हैं, और and Q is not equal to zero, ऐसा हमने माना है। अब इसमें पी और क्यू को हम स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं कि इनके फैक्टर्स वन होंगे या क्या होंगे, अ, क्योंकि हमें यहाँ पर यूज नहीं होगा उसका। यहाँ पर कुछ अलग तरीके से हो जाएगा, सिंपल तरीके से। देखिए कैसे, यहाँ पर पी बाई क्यू क्या है, रेशनल नंबर है, और ये पी और क्यू क्या है, इंटीजर्स हैं। तो हम पी बाई क्यू को लेफ्ट में ले आ सकते हैं और रूट थ्री को राइट में। तो राइट में ट्रांसपोज कर दिए तो ये रूट थ्री यहाँ आ गया, पी बाई क्यू यहाँ पे आ गया। इसको सॉल्व किए तो मिला हमें five Q minus P upon Q. तो ये जो नंबर है, देखिए यहाँ पर दिख रहा है जो five Q minus P upon Q, यह एक रेशनल नंबर है, और रूट थ्री क्या है, इरेशनल है, हमने तो अभी प्रूव किया था इसको। तो हमें क्या मिला, सिंस हमें ये मिला कि five Q minus P upon Q एक रेशनल नंबर है, और आप देख भी सकते हैं, देखिए यदि फाइव से किसी इंटीजर में मल्टीप्लाई करते हैं, क्यू क्या है, क्यू एक इंटीजर है, जो हमने यहाँ पर देखिए पी एंड क्यू क्या है, इंटीजर्स है। तो फाइव से यदि हम क्यू में मल्टीप्लाई कर रहे हैं कि इंटीजर में, और जो भी रिजल्ट आता है उसमें से माइनस कर देते हैं एक दूसरा इंटीजर, तो ये पूरा एक इंटीजर ही होगा, और एक इंटीजर को डिवाइड कर रहे हैं एक दूसरे इंटीजर से, तो ये मतलब पूरा मिल करके P upon Q integer upon integer हो गया। Therefore it is a rational number. तो यह रेशनल नंबर है और रूट थ्री क्या है, इरेशनल है, हमने प्रूव किया था अभी एबव ऊपर, है ना। तो ये दोनों बराबर कैसे हो सकते हैं, मतलब एक इरेशनल नंबर रेशनल नंबर के बराबर कैसे हो सकता है। तो यहाँ पर कंट्राडिक्शन पैदा हो गया ना, एब्सर्ड रिजल्ट मिल गया यहाँ पर। तो it is absurd result, it has no meaning. ये दोनों इक्वल कैसे हो सकते हैं। तो यहाँ पर वही बात लिखेंगे, और rational number is equal to an irrational number. यहाँ पर मिला क्या हमें कि एक रेशनल नंबर जो है इक्वल है इरेशनल नंबर के। This contradicts the fact that, और यह बात इस फैक्ट को कंट्राडिक्ट कर देती है कि rational numbers can not be equal to any irrational number. ये दोनों बराबर हो ही नहीं सकते। सो इट इज, तो our supposition is wrong. So our supposition is wrong. तो जब हमारा ये मानना ही गलत है कि यह एक Rational नंबर है, यहाँ पर देखिए फाइव माइनस रूट थ्री को माना था हमने कि Rational नंबर है, ये मानना ही जब गलत है तो फिर इसके उल्टा सही होगा, मतलब five minus root three is an irrational number. तो वही नीचे लिख लेंगे हेंस। तो ऐसे करके हम प्रूव कर लेंगे, ओके।